सो, बहुत सारे वेबसाइट में आप देखते होंगे कि लॉगिन फॉर्म, रजिस्ट्रेशन फॉर्म या फिर Contact Form ये एक popup के थ्रू डिस्प्ले होती है। सो, इसी चीज़ को हम सीखने वाले हैं इस वीडियो में। आज हम देखेंगे कि कैसे हम अपने वेबसाइट में Contact Form को एक popup के थ्रू डिस्प्ले करा सकते हैं और यूजर उस popup में ही हमारे Contact Form को फिल कर सकेंगे एंड सबमिट कर सकेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं arup, स्वागत करता हूं arupTalk Blogs के आज के इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपको हमेशा मिलती रहे। तो जिस भी Contact Form को आप popup के थ्रू डिस्प्ले कराना चाहते हैं, सबसे पहले तो वो Contact Form आपको क्रिएट करना है। अब Contact Form क्रिएट करने के लिए आप कोई सा भी प्लगइन यहाँ पे यूज कर सकते हैं, चाहे वो Contact Form 7 हो, डब्ल्यू पी फॉर्म्स हो, निंजा फॉर्म हो या फॉर्मेडेबल फॉर्म हो, कोई सा भी आप प्लगइन यूज कर सकते हैं। यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आपको यही प्लगइन यूज करना है। सो आप जैसे ही Contact Form अपना क्रिएट कर लेंगे, उसके बाद आपको एक प्लगइन इंस्टॉल करनी होगी। सो हम जाएंगे यहाँ पर प्लगइन वाले सेक्शन में एंड यहाँ से ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। अब वो प्लगइन हमें सर्च करनी है। सो इस प्लगइन का नाम है popup maker. This is the plugin. अब इस प्लगइन को हमें यहाँ से इंस्टॉल करनी है एंड इस प्लगइन को एक्टिवेट कर लेनी है। So to activate this plugin just click on activate button. So जैसे ही प्लगइन यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगी, उसके बाद लेफ्ट साइड में आपको Popup Maker का एक मेनू मिलेगा। जस्ट आपको इस पर माउस का पॉइंटर हावर करना है और यहाँ से क्रिएट popup पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एक popup का नेम देना है। आप कोई सा भी नेम यहाँ पे दे सकते हैं। सो हम यहाँ पे दे देते हैं कॉन्टैक्ट अस popup. उसके बाद इस popup का टाइटल क्या होगा, सो टाइटल में हम दे देते हैं कॉन्टैक्ट अस। उसके बाद फिर नीचे आना है और यहाँ पर आपको देनी है शॉर्ट कोड अपना फॉर्म की। फॉर्म ऑलरेडी हमने यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है। उसके शॉर्ट कोड को कॉपी करने के लिए हम फॉर्मेटेबल फॉर्म को एक नया टैब में ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर दो फॉर्म हमने क्रिएट किया हुआ है। ये नीचे जो फॉर्म है इस फॉर्म को हम डिस्प्ले कराएंगे। सो इसके लिए हम जाएंगे इसके सेटिंग में और यहाँ से हम इसके शॉर्ट कोड को कॉपी करेंगे। सो शॉर्ट कोड कॉपी करने के लिए हम एम्बेड में जाएंगे, इंसर्ट मैनुअली में जाएंगे और यहाँ से इस शॉर्ट कोड को हम कॉपी करेंगे। अब इस शॉर्ट कोड को हमें यहाँ पर पेस्ट कर देनी है। जैसे हमने शॉर्ट कोड यहाँ पे पेस्ट कर दिया, अब हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको कुछ ऑप्शंस मिल रही है। आपको यहाँ से डिस्प्ले में जाना है और यहाँ पर हमें सबसे पहला ऑप्शन मिल रही है डिस्प्ले प्रीसेट्स। डिस्प्ले प्रीसेट से हमें ये सिलेक्ट करना है कि ये जो popup है ये popup कहाँ पर डिस्प्ले होगी। सो हम यहाँ से सेंटर popup को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर हमें जाना है अपीयरेंस में। अपीयरेंस में आने के बाद यहाँ से आपको एक थीम सिलेक्ट करनी है। सो अपीयरेंस में आपको बहुत सारे थीम्स मिल जाएगी, आप एक एक करके देख सकते हैं कि कौन से थीम में क्या इफेक्ट आ रही है। उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। बट हम यहाँ पर अभी लाइट बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको जाना है साइज में। साइज ऑप्शन में आप popup के साइज को कस्टमाइज कर सकते हैं। सो यहाँ पर साइज का एक ड्रॉप डाउन है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टैब है एनिमेशन की। अगर एनिमेशन में जाते हैं तो हम यहाँ से popup जो डिस्प्ले होगी उसके एनिमेशन को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद हमें मिलती है साउंड का। अगर हम चाहते हैं कि popup जैसे डिस्प्ले हो तो एक साउंड हो, तो यहाँ से आपको बहुत सारे साउंड्स मिल जाते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें ऑप्शन मिलती है पोजीशन का। सो पोजीशन से हम popup के पोजीशन को कस्टमाइज कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन से आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएगी, आप जहां पे भी popup को डिस्प्ले कराना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। इतना सेटिंग्स हो जाने के बाद अब जाते हैं हम ऊपर और यहाँ से इसे करेंगे पब्लिश। सो popup यहाँ पे पब्लिश हो गई। अब हमें क्या करना है, Popup Maker में जाना है एंड यहाँ से ऑल पॉपअप्स पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पर Popup Maker एक popup हमें बाय डिफॉल्ट बना के देती है और ये जो popup है इसे अभी हमने क्रिएट किया। तो जो भी popup आप क्रिएट करेंगे जस्ट उसके बगल में देखिए आपको एक सीएसएस का क्लास दिखेगी। अब इस सीएसएस के क्लास को आपको यूज करना होगा जहां पर भी आप इस popup को डिस्प्ले कराना चाहते हैं। अब इस सीएसएस क्लास को हमें यूज करना कहां पर होगा, हमें यूज करना होगा मेनू बार में, because menu बार में हमने यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस एक मेनू बनाया हुआ है और हम चाहते हैं कि यूजर जैसे ही इस मेनू पे क्लिक करे तो उनके सामने कॉन्टैक्ट पेज जो है वो popup के थ्रू डिस्प्ले हो जाए। सो अब यहाँ पर मेनू में यूज करने के लिए हमें जाना होगा अपने डैशबोर्ड में और यहाँ से हम अपीयरेंस में जाएंगे एंड यहाँ से मेनू के ऑप्शन को ओपन करेंगे। अब यहाँ पर रहा हमारा कॉन्टैक्ट अस मेनू, ये जो है कॉन्टैक्ट अस मेनू है। अब यहाँ पर जैसे हम इसे एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमें एक नया ड्रॉप डाउन मिल रहा है, ट्रिगर और popup. अगर इस ड्रॉप डाउन में हम आए तो जिस popup को अभी हमने क्रिएट किया था वो popup यहाँ पर दिख रही है। अगर आपके थीम में इस popup को क्रिएट करने के बाद ये ड्रॉप डाउन आपको मिल रहा है तो यहाँ से सिंपली आप इस popup को सेलेक्ट कीजिए एंड सेव मेनू पे क्लिक कीजिए, आपका popup वर्क करेगा। लेकिन अगर आपको ये ड्रॉप डाउन नहीं मिल रही है तो आपको यूज करना होगा वो सीएसएस का क्लास। उस सीएसएस को क्लास को कैसे यूज करना है वो भी हम अभी दिखाएंगे आपको। तो जैसे आप इस ड्रॉप डाउन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, अब अपने वेबसाइट में जाके यहाँ पर हम रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद देखिए हम जैसे यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने popup के थ्रू कॉन्टैक्ट पेज जो है वो डिस्प्ले हो जाएगी। बट अगर हमें वो ड्रॉप डाउन नहीं मिल पा रहा है तो हमें उस क्लास को यूज करना है। क्लास को हम कैसे यूज करेंगे, सो हम जाएंगे यहाँ से वापस अपने कॉन्टैक्ट पेज में और यहाँ से हम इस ड्रॉप डाउन को सबसे पहले रिमूव करते हैं। ओके, ड्रॉप डाउन को यहाँ से हमने रिमूव कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इस क्लास को यूज करने के लिए हम यहाँ पर एक डीप बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर एक डीप बनाया। डीप बनाने के बाद हम यहाँ पर क्लास प्रॉपर्टी को यूज करेंगे। सो हम यहाँ पे देंगे class is equal to double quote के अंदर हम इस क्लास को लिखेंगे। ओके, एंड यहाँ पर हम आ जाएंगे सबसे लास्ट में और सबसे लास्ट में आने के बाद इस डीप को यहाँ से हम क्लोज कर देंगे। बस इतना सा ही हमें काम करना है। इसमें क्या हुआ कि ये जो कॉन्टैक्ट अस मेनू है ये एक डिव के अंदर आ गया और इस डिव में हमने इस क्लास को यूज कर लिया। सो ये एज it is काम करेगा। इतना करने के बाद अब हम यहाँ से सेव मेनू पे क्लिक करेंगे। अब जाते हैं वापस हम अपने वेबसाइट में, इसे एक बार रिफ्रेश करते हैं। अब हम यहाँ से कॉन्टैक्ट अस मेनू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर popup के थ्रू कॉन्टैक्ट पेज जो है वो हमारे सामने डिस्प्ले हो जाएगी।
सो इस तरह से दोस्तों Contact Form को हम popup के थ्रू अपनी वेबसाइट में कहीं पर भी डिस्प्ले करा सकते हैं। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही। तो बस दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक बाय एंड टेक केयर।